नमस्कार, मैं हूं दिनेश चौधरी। Tractor Junction के साप्ताहिक बुलेटिन में आपका स्वागत है। आइए नज़र डालते हैं इस सप्ताह की प्रमुख खबरों पर। सबसे पहले बात करते हैं बाजार हस्तक्षेप योजना की। लॉकडाउन के कारण किसान भाई अपनी फसल जैसे अनाज, फल, सब्जियों को मंडियों या शहरों तक नहीं ले जा पा रहे हैं और इस कारण या तो उन्हें सस्ते दामों में बेचनी पड़ रही है या फिर उनकी उपज खेतों में ख़राब हो रही है। किसान भाइयों को इस नुकसान से बचाने के लिए केंद्र सरकार ने बाजार हस्तक्षेप योजना शुरू की है। बाजार हस्तक्षेप योजना के तहत खेती और बागवानी के ऐसे उत्पाद जो जल्दी खराब हो जाते हैं, जैसे कि फल, सब्जियां, उनकी खरीद राज्य सरकार करती है। योजना के अनुसार जिन फल या सब्जी की वर्तमान कीमत बाजार मूल्य से 10 प्रतिशत कम हो या फिर पैदावार 10 प्रतिशत से ज़्यादा बढ़ जाए तो राज्य सरकारें इस योजना को लागू करके किसानों को होने वाले नुकसान को कम कर सकती हैं। राज्य सरकारें किसानों से उनकी फल, सब्जियां बाजार मूल्य पर खरीद कर स्टोर करती हैं। अब बात करते हैं प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना की। केंद्र सरकार किसानों की स्थिति बदलने के लिए नई नई योजनाएं ला रही है। सरकार ने मानसून पर निर्भरता कम करने और हर खेत तक पानी पहुंचाने के लिए प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना शुरू की है। केंद्र और राज्य सरकारें मिलकर इसमें 90 प्रतिशत सब्सिडी देंगी। महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड सहित सभी राज्यों में कृषि के एक बड़े हिस्से में सिंचाई की व्यवस्था नहीं है। भारत में कुल 14.2 करोड़ हेक्टेयर भूमि पर कृषि होती है। इसमें से बावन फीसदी हिस्सा अनियमित सिंचाई और बारिश पर निर्भर है। किसानों को राहत देने के लिए सरकार ने बजट 2020 में कृषि सिंचाई के लिए 1.2 लाख करोड़ रुपए की राशि शामिल की है। योजना का फायदा लेने वाले किसान के पास अपनी ज़मीन और सिंचाई के पानी का स्रोत होना चाहिए। देश का किसान अब संपूर्ण कर्ज माफी के लिए एकजुट हो गया है। कोरोना महामारी से निपटने में देश के किसान का प्रमुख योगदान रहा है। अनाज के पर्याप्त भंडारण के कारण ही केंद्र व राज्य सरकारें आम आदमी को सस्ती दरों पर या मुफ्त में खाद्यान्न उपलब्ध करा पा रही हैं, लेकिन सरकार की कर्ज माफी की नीतियों के कारण किसानों में आक्रोश बढ़ता ही जा रहा है। पिछले कुछ वर्षों में यूपी, पंजाब, महाराष्ट्र, राजस्थान, कर्नाटक समेत कई राज्यों में सरकारों ने पचास हज़ार से दो लाख रुपए तक कर्ज माफी की बात कही, लेकिन लाखों किसानों को इसका लाभ नहीं मिल पाया। किसान संगठन लगातार संपूर्ण कर्ज माफी की मांग कर रहे हैं। देश भर के किसानों ने ट्विटर के माध्यम से अपनी बात सरकार तक पहुंचाने के लिए 5 मई 2020 को हैशटैग किसान कर्जा मुक्ति ट्रेंड से किसान कर्जा मुक्ति अभियान चलाया, जो कि आधे घंटे में ही नंबर वन पर पहुंच गया।
केंद्र सरकार का लक्ष्य है 2022 तक किसानों की आमदनी दोगुना करने का, और इसके लिए सरकार पशुपालन पर भी जोर दे रही है। पशुपालन के लिए सरकार द्वारा आसान किस्तों पर लोन उपलब्ध कराया जा रहा है। बकरी और भेड़ पालन को प्रोत्साहित करने के लिए किसानों एवं पशुपालकों को नेशनल लाइव स्टॉक मिशन के तहत सरकार द्वारा अनुदान प्रदान किया जा रहा है, जिसमें अलग-अलग योजना के लिए अलग-अलग सब्सिडी दी जाती है। जो किसान भेड़ या बकरी पालन करना चाहता है वह इसके लिए आवेदन लिखकर विकास खंड के पशु चिकित्सा अधिकारी के पास जमा करा सकता है। अब बात करते हैं कपास की उन्नत खेती की। वैसे तो कपास की फसल सिंचित या असिंचित दोनों ही क्षेत्रों में की जा सकती है, लेकिन अगर सिंचाई की पर्याप्त सुविधा उपलब्ध है तो कपास की फसल को मई माह में भी लगाया जा सकता है। कपास उत्पादन में भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश है। प्राकृतिक रेशा प्रदान करने वाली कपास भारत की महत्वपूर्ण नकदी फसल है, जिसका देश की औद्योगिक व कृषि अर्थव्यवस्था में प्रमुख स्थान है। विश्व में निरंतर बढ़ रही खपत और विविध उपयोग के कारण इस फसल को सफ़ेद सोने के नाम से भी जाना जाता है। किसान भाई कपास के साथ सहफसली खेती करके अतिरिक्त लाभ कमा सकते हैं। किसान भाइयों, ये थी इस सप्ताह की प्रमुख खबरें। इनकी विस्तृत जानकारी आप हमारी वेबसाइट और मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। अगले सप्ताह ऐसी महत्वपूर्ण खबरों के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। Tractor Junction के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।